सबी साथियों का मेरा नमस्कार मैं देवी सिंग मैथ टूटोरियल यूट्यूब चैनल से फ्रेंड्स आज फुर आपके लिए लेकर के आया हूँ 30 अगास्त सम 2020 डेली करंटेफियर्स इन हिंदी तो आपको पता है हमारी यूट्यूब चैनल के बादे हम से डेली करंटेफियर्स आपके लिए प्रकासित किये जाते हैं जो आपकी पिर्तियोगता परिक्षाओं के लिए बहुत ही महतपूर्ण होते हैं जो आपके आने वाली परिक्षाओं में जैसे SSC, UPSC, Bank, Railway, Clark PO परिक्षाओं के लिए साहिक होते हैं 30 अगास्त सम 2020 करंटेफियर्स के बारे में यदि आपका कोई प्रिसन है तो किर्पया कॉमेंट के जरिए हम तक पहुँचाएं तो आज का फर्स्ट क्वेश्टन है आपका यहां पर केसे सिटार अभिनेता का निदन हो गया है तो यहां पर आपका आंस्वर हो जाएगा चैडविक बोस्मेन का यहां पर निदन हो गया है तो यह आपका यहां पर आंस्वर हो जाएगा हाली हुड की सुपर हिट फिल्म बिलैक पेंथर के अभी नेता चैडविक बोस्मेन का हाल ही में निदन हो गया है कोलोन केंसर आंत का केंसर की वजए से 43 की उम्र में चैडविक बोस्मेन ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका यहाँ पर किस पिर्देश की विधानसवा ने सविधान की छटी अनुसूची के अधीन लाने से सम्मंदित प्रिस्ताप पारित किया है तो यहाँ पर आपका आंस्वर हो जाएगा अरुना चल पिर्देश तो ए आपका यहाँ पर आंस्वर हो जाएगा सविधान की छटी अनुसूची चार पूरवरती राज्यों असाम मेगाले तुरपुरा और मिजोरम के जन जाती छेत्रों के पिर्शोसन के सम्मंद में अनुच्षेद 244 के अनुरूप विहार करती है राज्यपाल को जिले के छेत्रों को बढ़ाने या घटाने अत्वा स्वायत जिलों के नाम में परिवर्तन कर सकने की सक्ती प्राप्त है लेकिन छटी अनुच्षेद 244 ए को 22 में सविधानिक संसोधन अधिनियम 1979 के मैध्यम से सविधान में जोड़ा गया था अरुनाचल प्रदेश के बारे में हम आपको यहां पर जानकारी देते हैं कैपिटल राजदानी इटानंगर है निर्मान हुआ था 20 फरवरी 1987 को मुख्यमंत्री पेमा खांडू रैजपाल बीडी मिस्रा है विधान सवासीट साथ है लोक सवासीट दो सीट है रैज एक सीट है जिलों की संख्या 25 है मुख्यन आए धीस यहां पर अजय लामबा है भासा हिंदी फरस्ट है यहां पर अरुनाचल प्रदेश की यहां पर भारत के मानचित्र में यह अरुनाचल प्रदेश यहां पर रैजप आपको दखाई दे रहा है जो यहां पर यलो कलर में किया हुआ है चलते हैं आगे इसके बारे में और जानकारी देते हैं आपको नदी ब्रह्मपत्र नदी दिवांग नदी ड्रीम्स धाराएं कार्मेंग नदी लोहित नदी नेमचा पार नदी स्वहसनी नदी संदो रोग चू तरप नदी येपक नदी तो हार है यहां के सिय आग रिवार फेस्टिवा पंग सू पास विंटर फेस्टिवाल जीरो फेस्टिवाल आप म्यूजिक सोलंग किर्शी महुत साव यहां पार न्योकम लोशार फेस्टिवाल ड्री फेस्टिवाल लोकू संकेन नेशनल पार्क है यहां के नामदफा राष्ट उध्यान मॉलिं राष्टे अध्यान लोक नरतिय है, बार्नुख्र juice, एगो नरतिय, युद्ध नरतिय, रात और वांड चौस अनु शठनिक नरतिय, आगे यहाँ पर वन्य जीव अभ्यारन्या है, आपके पलखों़ वन्य-जीव अभ्यारन्या है, कमलंग वन्य जीव अभ्यारन्या, महु वन्याजीव अभ्यारन ने, एगल नेस्ट वन्याजीव अभ्यारन ने, केन वन्याजीव अभ्यारन ने, next question है यहाँ पर, Reliance Industries Limited, RIL के समु अध्याक्स कौन न्युक्त हुए हैं, तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा, संजीव सिंग, यहाँ पर न्युक्त हुए हैं, दिया आपका अंसर हो जाएगा, Reliance Industries Limited, सथापना, 8 माई 1903 को ही थी, मुखालय मुंबई महाराष्ट में हैं, चेर्मेन और M.D. इसके मुखे संबानी हैं, फ्रेंट्स यहाँ पर, तो अब चलते हैं, अपने नेक्स्ट क्वेश्टन की तरफ, अंतर राष्ट है, बोकर पुरुषकार 2020, जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेखी का, कौन बन गई हैं, तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा, मारी के लोकास, रिजने विल्ड यहाँ पर बन चुकी हैं, सबसे कम उम्र की लेखी का, मारी के लोकास, रिजने विल्ड नीधरलेंड डेस 29 वर्शिय हैं, अंतर राष्ट बोकर पुरुषकार साहित जीते के छेत्र में दिया जाता है, ये साहिते के छेत्र में नॉवेल के पश्चात दूसरा सबसे बड़ा पुरुषकार है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका राष्टे खेल दिवस कम मनाये जाता है तो यहाँ पर राष्टे खेल दिवस आपका मनाये जाता है 29 अगस्त को तो डी आपका यहाँ पर अंसर हो जाएगा अगस्त के महिने में मनाई जाने वाले सभी दिवसों के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं एक से साथ अगस्त तक वेश्व सतनफान सप्ता के रूप में मनाई जाता है 6 अगस्त हीरोसीमा देवस के रूप मनाय जाता है 7 अगस्त राष्टे हत्करगा देवस 9 अगस्त नागसाकी देवस 10 अगस्त विश्व जैव इनन देवस 12 अगस्त विश्व हाती देवस 12 अगस्त विक्रम सारावाई की 101 वी जेहनती 12 अगस्त अंतराष्ट युवा दिवस, 17 अगस्त नवरोज या जमसिद नवरोज, 19 अगस्त विस मानविय दिवस के रूप में मनाय जाता है, 20 अगस्त सोभाई के दिवस के रूप में मनाय जाता है, 21 अगस्त विस वरिष्ट नाइगरिक दिवस के रूप मनाय जाता है, 21 अंतर राष्टे दिवस के रूप में मना जाता है यहां पर 26 अगस्त को महिला समानता दिवस के रूप मना जाता है 29 अगस्त को पर्मानु परिक्षन के खिलाब अंतर राष्टे दिवस के रूप मना जाता है 29 अगस्त को राष्टे खिल दिवस के रूप मना जाता है 30 अगस् वेशन सेंटर स्थापित करने वाला देश का पहला विश्विध्याले कौन सा बन गया है तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा वीर सुरेंदर साई प्रियोगे की विश्विध्याले यहाँ पर बन गया है आपका अंसर यहाँ पर यह हो जाएगा इस रो भारत की सेपेस एजिंसी का नाम है इंडियन सेपेस रिसर्च और्गनाईजेशन इसकी फुल फॉर्म है भारतिय अंतरिक शनुसंदान संग्ठान मुखाले बेंगलूरू करनाटक में सथापना देवस 15 अगस तुनी सो नत्तर को संस्थापक विकरम सारवाई अध्यक्स के सिवन है इसके नेक्स्ट क्वेशन है आपका किरकिट द्रॉण पुस्तक लौंच होई है यह पुस्तक किसने लिखी है तो यहाँ पर आपका आंसवर हो जाएगा ये पुस्तक लिखी है वासुदेव जगनात परांजपेने तो डी आपका यहाँ पर आंस्वर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका यहाँ पर भारत और किस देश के सायुक तायुक की सत्रवी बैठक वर्चुवाली आयुजित की गई है तो यहाँ पर आपका आंस्वर हो जाएगा यह वियत नाम आईजित की गई है तो यह आपका यहाँ पर आंस्वर हो जाएगा विदेश मंत्री डाक्टर एस जैसंकर ने भारत की ओर से इस बैठक की सह अध्यक्षता की है वियत नाम A.C.M. आदीब में सित्यत है राजदानी हनुई है करंसी वियत नामी दौंग है प्रधानमंत्री गोयेन जुआन फोक है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका बिर्टेन में महत्मा गांदी द्वारा पहने गाई गोल्ड प्लेटेड चस्मे की नीलामी कितने करोण रुपे में हुई है तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा यह हुई है हमारी 2.55 करोण रुपे में गांदी जी के चस्मे की नीलामी होई है तो भी आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा बिर्टेन यूरोप महादीप में सित्यत है राजधानी लंदन है करेंसी पाउंड स्टरलिंग है प्रधानमंतरी बिर्टेन के बोरिस जॉंसन है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े खस्रे के प्रकुप को समाप्त कर दिया है तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा डेमोक्रेटिक रेपब्लिकन आपकांगो ने खस्रे के प्रकुप को समाप्त कर दिया है तो सिया आपका यहाँ पर अंसर हो जाएगा Democratic Republican आप कांगो Democratic Republican आप कांगो को पहले जायरे के नाम से जाना जाता था यह अफरीका माधीब में सित्यत है, राजदानी किसंसा है, करेंसी कान गोले से, फ्रेंक है राष्टपती, फेलिक्स सी से केडी है नेक्स्ट है आपका यहाँ पर फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक करें, सेर करें चैनल को सस्क्राइब करें बेल आइकोन को प्रेस करें चलते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन की तरफ हाल ही में राष्टे खेल दिवस कम मनाये जाता है तो हाल ही में राष्ट खिल्दवस मनाये गया है आपका यहाँ पर 29 अगस्त को मनाये गया है तो यह आपका अंसर हो जाएगा हाल ही में लियोनेल आई गीमिया किस देश के नए राष्ट पती यहाँ पर बने हैं तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा यह बने हैं आपके नावरे नावरु देश के राश्टपती यहाँ पर बने है तो भी आपका यहाँ पर आश्टर हो जाएगा next question है हाल ही में facial BSID launch करने वाला पहला देश कौन बना है तो यहाँ पर आपका आश्टर हो जाएगा ये देश बना है हमारा यहाँ पर हम आपको बता देते हैं भारत तो भारत यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा तो भी आपका यहाँ पर आंसर है नेक्स्ट क्वेस्टन है हाल ही में सीनियर महीला नेट फुटबाल चेंबिनसिप का आयुजन कहां किया जाएगा तो ये आयुजन आपका किया जाएगा अरुना चल पिर्देश में तो सी आपका यहाँ पर आंस्वर हो जाएगा next question है हाल ही में कौल इंडिया के नई चेर्मेन कौन नियुक्त हुए हैं तो यहाँ पर नई चेर्मेन आपके जो नियुक्त हुए हैं उनका नाम है पिरमूद अगरवाल तो भी आपका यहाँ पर अंसर हो जाएगा next question है हाल ही में इंडिया रेटिग्स ने वित वार्स 2019-20 में भारत की GDP विर्दीदार कितने पृति सथ रहने का अनुमान लगाया तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा जो अनुमान लगाया है वो लगाया है 6.7% तो यह आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा Next question है आपका हाली में किस खिलाडी ने cricket से सन्यास की गोसना की है तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा यह की है अजंता मेंडिस ने तो भी आपका अंसर हो जाएगा यह स्री लंका किरकेट टीम का खिलाडी है अजंता मेंडिस Next question है आपका हाली में किस का कारेकाल एक वर्स बढ़ाया गया है तो यहाँ पर यह कारेकाल बढ़ाया गया है आपका यहाँ पर PC मोधी का यहाँ पर C आपका आंसर हो जाएगा Next question है हाली में बारवा भारत सुरक्षत सिकर सम्मेलन कहां आयुजित किया गया है तो यहाँ पर यह आयुजित किया गया है हमारा नई दिल्ली में यहाँ पर यह नई दिल्ली में आयुजित किया गया है तो भी आपका यहां पर आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका यहां पर हाली में पवन कपूर को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा यह नियुक्त किया गया है यहां पर UAE का राज़ दूत यहां पर C आपका आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका यहां पर हाल ही में हर अभिवार डेंगू पर वार अभियान किस राज़ सरकार ने सुरू किया है तो यह सुरू किया है आपका यहां पर दिल्ली तो भी आपका यहांपर answer हो जाएगा नेक्स्ट question है आपका यहांपर हाली में किस राज्य ने छात्रों के लिए TV चैनल launch किया है तो यहांपर आपका answer हो जाएगा यह launch किया है तमिलनाडू सरकार ने तो भी आपका यहांपर आंस्ट हो जाएगा फ्रेंड्स अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन की तरफ नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका नेशनल सिपोर्ट डे पर पहली वार एक साथ कितने खलाडियों को खेल रतन से सम्मानित किया गया है तो यहां पर आपका अंस्वर हो जाएगा यहां पर सम्मानित किया गया है पांच खलाडियों को फूरत आपका अंस्वर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है लाइफ टाइम कैटेगरी में दुरनाचारे अवार्ड से सम्मानित होने से एक दिन पहले ही किस एथलेटिक्स कोच का हाली में निदन हो गया है तो यहां पर आपका आंस्वर हो जाएगा यह निदन हुआ है पुरसुतम राय का फूरत आपका यहां आपका आंस्वर हो जाएगा भारत यहां पर तीसर स्थान पर पहुंच गया है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका यहां पर बिलेक पेंथर जैसी फिल्मों में बतौर लीड अभी नहीं था चैडिविक बॉसमेन का हाली में कितने वर्स की उम्र में निदन हो गया है तो यहा अगरिकल्चर युनिवस्टी के कालेज और एड्मिनिस्ट्रेशन ओफिस की इमारतों का उधगाटन किया है तो यहां पर आपका अंस्वर हो जाएगा यह उधगाटन किया है रानी लक्ष्मिवाई सेंट्रल एगरिकल्चर युनिवस्टी का तो थाड़ यहां पर आपका आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन आपका यहां पर दादा फाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्डस 2021 में किस अभी नेता को मरनो प्रांथ अवार्डस सम्मानित करने की गोशना की गई है तो यहां पर यह गोशना की गई है सोसांत सिंग राजपूत जिन दादा साफ़ाल के प्रुसकार फिल्म इंडिस्ट्री का सबसे बड़ा प्रुसकार होता है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका पर्यावार्ण पर नुक्सान के मामले में एंटी पीसी आई ओसी बीपीसी एल सहित अन्य सरकारी कंपनियों पर कितने करोण रुपे का जर्माना लगाया गया है तो यहां पर आपका अंसर हो जाएगा यह जर्माना लगाया गया है आपका चार सो करोण रुपे का फूर्त आपका यहां पर आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका हाली में किसने डूइंग बिजनिस इंडेक्स दोजार अठार है और दोजार प्रश्ट है नेक्स्ट क्वेस्टन आपका यहां पर कौन सा दिवस अ जाता है तो लिग यहांपर आपका conserv हो जाएगा यह दिवस मना जाता है अन्तर राष्ट्र में पर आजाता है फर्स्ट आपका यहां पर आंस्वर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है पिकोडी.com द्वारा तैयार किये गई पिरती महिने के उसत वेतन की 106 देशों की सूची में कौन सा देश पैलिस्थान पर रहा है तो यहां पर आपका आंस्वर हो जाएगा स्विट्जर के निर्माने तो IIT एलू मिनाई परीसद ने किस देश के साथ समझवता किया है तो यहां पर आपका आंस्वर हो जाएगा यह समझवता किया है रूस के साथ तो C आपका आंस्वर हो जाएगा. नेक्स्ट क्वेस्टन है राष्ट्री गवर्मेंस डिवीजन एन इजीडी और C.S.C. कामन सर्विस सेंटर इगवर्नेंस सर्विसेज इंडिया लिम्टेड ने नागरिकों को कौन सा एप अपलब्द कराने ही तू समझवता किया है तो यहां पर आपका आंस्वर हो नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका पिरसिद्ध कोच वासदेव जगनात परांजा पे अथ्वाव वासू परांजा पे पर लिखी गई पुस्तक किरकेट द्रौन का किस तिथी को विमोचन किया जाएगा तो यहां पर आपका आंस्वर हो जाएगा दो स्टंबर 2020 को इस पुस सेवा सुरू की है तो किस बेंक ने यह सेवा यहां पर सुरू की है यह एक्सिस बेंक ने यह सेवा सुरू की है तो भी आपका यहां पर आंस्वर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है निमन में से किस ने डायरेक्ट टोरेट जनराल नैसल कैड़िट कोर्स डी जी एंसी सी mobile transition app launch किया है तो यहां पर आपका आंस्वर हुजाएगा यह प्र्याटन राईजयमंत्री स्वयतंत्र प्रिभार स्रीप्रहलाद सिंग पटेल ने भारत्य पुराता दुसर्विक्षन के खलस्तान नई सरकलों की घोसना की है तो यहाँ पर आपका आंस्वर हो जाएगा साथ सरकलों की यहाँ पर घोसना की है तो यह आपका यहाँ पर आंस्वर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है राष्टे खेल देवास किस तिथी को मनाया जाता है तो यहाँ पर आपका आंस्वर हो जाएगा ये मनाया जाता है 39 अगस्त को तो D आपका यहाँ पर आंस्वर हो जाएगा बहरत की पांच में आवाशीब्रिक्स उद्ध्योग मंतरी बैठख का सम्मोधन निमिन में से किसने किया है तो यहां पर आपका अन्सर हो जाएगा यह किया है सौम परकास ने तो भी आपका यहां पर आंसर हो जाएगा next question है केंदरिय स़ड़क मंतौी स्री नितिन गड़करी ने केश राजय केलिए 45 राजमार्क परियोजनाव का हुथगाटन और सिलैन बानियास किया है तो यहां पर आपका अंसर होजाएगा यह किया है मद्चय प्रदेश के लिए तो C आपका आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेस्टन है यहाँ पर 30 अगस सन 2020 करंट है फिरसन हिंदी आपके यहाँ पर चले हुए हैं अंतरराष्टे बुकर पुरुसकार 2020 जीतने वाले सबसे योवा लेखक का नाम बताईए तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा मेरी के लुकास रिजने विल्ड यहाँ पर अंतरराष्टे बुकर पुरुसकार 2020 जीतने वाले सबसे योवा लेखक हैं तो D आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा अब चलते हैं यहाँ पर हम वन लाइनर क्वेस्टन की तरफ हाल ही में राष्टे खेल दिवस कम मनाये गया है तो यह मनाये गया है आपका 29 अगस्त को देश में हर साल 29 अगस्त को राष्टे खेल दिवस मनाये जाता है यह देन खिलाडी मेजर ध्यांचंद की जेंति के अवसर पर मना जाता है इसी दिन राष्टे खेल पुरुषकार भी दिये जाते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन आपका वैस्विक सूची 2020 में भारत का कौन सा सथान रहा है बैतरवा सथान रहा है हाली में पुरसोत्तम राए का नेधन हो गया है वैकॉन थे? एथलेटिक्स कोच थे? नेक्स्ट क्वेस्टन है यहाँ पर इससे पहले हम इन सकोच के बारे में आपको कुछ बता देना चाहते हैं एथलेटिक्स प्रिसिक्षक पुर्सोतम राय को 29 अगस्त राष्टे खिल्दवस को लाइफ टाइम दुर्नाचार्यावाण से सम्मानित किया जाना था लेकिन एक दिन पहले उनका दिल का दौरा पढ़ने से निदन हो गया है पुर्सोतम राय 1987 विश्व चेंपियनसेप, 1988 ACI ट्रेक एंड फिल्ड और 1909 में सेफ गेम्स में भारते टीम के कोच रही है नेक्स्ट क्रेशन है आपका, हाली में लोकसवा के सचिव किसे निक्त किया गया है, उत्पल कुमार सिंह को यहाँ पर लोकसवा के सचिव के रूप में निक्त किया गया है नेक्स्ट है आपका किस संस्था में प्राचीन भारते विज्ञान को संस्कृत में पढ़ाया जाएगा IIT इंदोर को यहाँ पर संस्कृत में पढ़ाया जाएगा IIT इंदोर में अब संस्कृत में विज्ञान की पढ़ाया की सुरुआत होने वाली है संस्थान में प्राचीन भारते विज्ञान के बारे में पढ़ाय जाएगा जो मुख्य रूप से संस्किर्ट में लिखा गया था और इसलिए उसको संस्किर्ट में पढ़ाय जा रहा है नेक्स्ट है आपका यहाँ पर दुनिया का पांचों सबसे बड़ा सहद उत्पादक देश कौन बन गया है तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा भारत ऐसा पांचों देश बन चुका है नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका यहाँ पर बी सी सी आई ने किसको तीन साल के लिए आई पी हल के अधिकारेग पार्टनर बनाया है तो अनकेडमी को यहाँ पर पार्टनर बनाया है बारत्य किर्केट कंट्रोल बोर्ड ने सनिवार को बेंगलोरू की सिक्षा टेकनलोजी फर्म अनकेडमी को इंडियन प्रीमियर लीग के तीन सत्र के लिए अधिकारेग पार्टनर बनाने की गोस्णा की है नेक्स्ट है आपका यहाँ पर 30 अगस्ट का इत्यास भारत और विस्ट में होने वाली महतपूर्ण घटनाओं के बारे में अब हम आपको यहाँ पर जानकारी देते हैं जो महतपूर्ण घटना आपकी 30 अगस्ट को यहाँ पर घटी है ग्रेगोरी कलेंडर के अनुसार 30 अगस्ट को किसी वर्स में दिन संग्या 234 है और यदि लीव वर्स है तो दिन संग्या 244 है भारत और विस्ट में 30 अगस्ट का अपना यह खास महतव है क्योंकि इस दिन क्या ही महतपूर्ण घटना घटी जो इत्यास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज होकर रह गई आईए जानते हैं 30 अगस्ट की ऐसी कुछ महतपूर्ण घटना है जने जानकार आपका सामयन ग्यान तो बढ़ेगा ही एक तर तत्या ऐसे होंगे जैसे कार है 30 अगस्ट 1579 को मुगलबाद साक्वर के सबसे बड़े पुत्रों राजगदी के वारिश सुल्तान सलीम मिर्जा और्फ जाहंगीर का जन्मुगा था 30 अगस्ट 1554 को गुरू रामदास सिकों के चौते गुरू बने थे 30 अगस्ट 1669 को दारा सिकों को और अंग्जेव द्वारा फांसी दी गई थी 30 अगस्ट 1721 को रूसी स्वीड सांती के साथ उत्री सागर युद्ध समाप किया गया था 30 अगस्ट 1806 को अमेरीका में निव्यार्क सहर का दूसरा देनिक समचार पत्र डेली एडवर्टाइजर आखरी बार प्रकासित किया गया था 30 अगस्ट 1835 को दक्षन आस्टेलिया में यार नदी के उत्री किनारे पर उतरने वाले यूरोपी आबादियों ने मेलबोर्न सहर को पाया 30 अगस्ट 1836 को मेलबोर्न सहर की स्थापना की गई 30 अगस्ट 1836 को हूस्टन टेकसास सहर की स्थापना की गई 30 अगस्ट 1857 को औसा वाटामी की लड़ाई प्रोस लावरी बलो ने ब्लीडिंग केंसस में एंटी सलावेरी फूर्स को हराया 30 अगस्त 1861 को जान फ्रेमूस ने मिसोरी विद्रूईयों के गुलामों को मुक्त करने का प्रिस्ताव किया 30 अगस्त 1889 को लंदन में रॉयल मेल माउंट प्लिजेंट सार्टेंग काराइले का अधिकारे को गाटन किया गया 30 अगस्त 1895 को बेलजियम में रोमन कैथालिक सिक्षा का पत्यक कर्म अनिवायरे किया गया 30 अगस्त 1911 को सर विल्याम रमसे ने भाविस्वानी की की 2086 तक ब्रिटेन की कोईला पूर्ती समापत हो जाएगी 30 अगस्त 1928 दे इंडी पेंडेंस आप इंडिया लीक की भारत में स्थापना होई 30 अगस्त 1936 को स्वेतंतरता सेनानी भीकाजी कामा का डेदान हुआ 30 अगस्त 1945 को दूसरे विश्वयुद के अंत में जर्मानी पर मित्र राष्टों के सन्य नियंत्रन वाली नियंत्रन परिसद्गी स्थापना होई 30 अगस्त 1976 को नाटिंग हेल कार्निवाल में भढ़के दंगे में 200 से ज़्यादा पुलिस कर्मी जक्मी हो गए थे 30 अगस्त 1984 को अंतरक्स यान डिस्कावरी ने पहली वार उडान भरी 30 अगस 2002 कौनो को इंग और फिलिप्स पेट्रोलियम ने विलेक कर कौनो को फिलिप्स बनाई यह अमेरिका की तीसरी सबसे वड़ी एक ही किरत उर्जा कंपनी और दूसरी सबसे वड़ी रिफाइंडरी कंपनी थी 30 अगस्त 2013 को भारत के पहले रक्षा उप गए जी सेट सेवन का परछेपन दक्षन अमेरिका के फ्रेंच गयाना से किया गया 30 अपरेल को छोड़ गर 30 अगस्त को यहां पर 2014 में दक्षन अफरीकी देश ले सोतों के प्रधानमंत्री टाम थवाने सेनद्वारा कथित तौर पर तक्ता पलट के प्रियासों के बाद दक्षन अफरीका भाग गए 30 अगस्त को राष्ट और अंतर राष्ट द्वस के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं तो 30 अगस्त आज ही के दिन अंतर राष्ट लगो द्वस के रूप में मनाय जाता है उत्सब का सतर अंतर राष्ट सतर के रूप में होता है 30 अगस्त को लेक ने लोगों के मिर्थू के बारे महमापको जानकरी देते हैं 30 अगस्त को 2013 में सीमस हैनी पुर्ष कभी आइरलेंड के रहने वाले थे उनका देहनत हुआ 30 अगस्त को जन्में पिरसे द्वैक्तियों के बारे महमापको जानकरी देते हैं 30 अगस्त 1903 को बगवती चरण वर्मा पुर्ष लेखाक भारत के रहने वाले थे उनका जन्मुगा 30 अगस्ट 1918 को बिनायक आचायर पुर्स राजनेतिक भारत के रहने वाले थे उनका जन्मुगा 30 अगस्ट 1926 को डेरेल गेट्स पॉर्स पुलिस अधिकारी सहिंत राज अमेरिका के रहने वाले थे उनका जन्मुगा 30 अगस्ट 1974 को रिच क्रोनन पॉर्स गायक सहिक राज अमिरिका के रहने वाले थे उनका जन्मुगा 30 अगस्ट 1936 को जमुना पॉर्स अभिनेता भारत के रहने वाले थे यहाँ पर उनका जन्मुगा 30 अगस्ट 1976 को चित्रांगदा सिंग महिला भिनेतर भार फ्रेंट समराज का वीडियो यहीं पर फिनिस हो जाता है वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, सेयर करें, चैनल को सस्क्राइब करें, बेल आइकोन को प्रेस करें, जिससे हमारे नोटिफिकेशन समय समय पर आप तक पहुंच सकें, थेंक यू.